नमस्कार, मैं आपकी महक चौधरी फिर से आपके सामने एक सच्ची घटना को लेकर। आज की जो सच्ची घटना है कुछ इस कदर है कि इसमें एक महिला जिसका पति रात के तीन बजे अपनी पत्नी को सर के बल घसीटते हुए घर के अंदर ले जाता है। पड़ोसी देख लेते हैं, हंगामा मचाते हैं, उसके बाद जो होता है उसको सुनकर आप हैरान हो जाओगे। घटना को शुरू करने से पहले फिर से आपसे वही रिक्वेस्ट, जो भी हमारी वीडियो को जहाँ से देख रहा है अपना नाम, अपनी राय, साथ साथ आप जिस इलाके से देख रहे हैं उस क्षेत्र का नाम ज़रूर लिखिएगा, जिससे कि वीडियो के अंत में हम आपका तहे दिल से शुक्रिया कर सकें। घटना शुरू करते हैं। घटना निकल के आ रही है muradabad के गौतम नगर से। यहाँ पर एक महिला जो कि हद से ज़्यादा अपने रिश्तेदारों से फ़ोन पर बात करती थी, अपने भाभी, भैया, मम्मी, बहनों से, जिस वजह से उसके साथ इतनी बड़ी घटना दुर्घटना हो जाती है कि आप सोच भी नहीं सकते। वो इस संसार से अलविदा कह जाती है। इस घटना में एक महिला होती है रेशमा नाम की, जो कि शाम के करीब रात को बहुत नॉर्मल वो परिवार में सोते हैं, जिसका पति ई रिक्शा चलाता है, जिसका नाम है नन्हे। नन्हे की उम्र है वो तीस साल है और जो रेशमा है उसकी उम्र है अट्ठाईस साल। दोनों पति पत्नी हैं। रात के करीबन तीन बजे पड़ोस की सोने वाली नजमा नाम की महिला एकदम से जगती है, क्योंकि उसको ऐसा महसूस होता है कि कोई उसकी छत पर कूदा हो। जब वो जाग कर देखती है तो वो देखती है कि पड़ोस की रेशमा उसका पति उसे बाल पकड़कर घसीटते हुए कमरे के अंदर ले जा रहा है। वो चिल्लाने लगती है, चोर चोर। सारा पड़ोस इकट्ठा हो जाता है। जब पड़ोसी सब आते हैं, सब पूछते हैं कि तुम्हारी पत्नी कहाँ है, तभी यहाँ पर नन्हे कहता है कि मेरी पत्नी को हाथ में चोट लगी थी तो वो डॉक्टर के गई है, लेकिन उसके हाव भाव कुछ अलग कह रहे थे और जुबान कुछ अलग कह रही थी। इसी बात को देखते हुए पड़ोसी जिद करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी पत्नी कहाँ है। वो चुप्पी साध लेता है और वहाँ से फरार हो जाता है। तभी पड़ोसी पुलिस को बुलाते हैं। पुलिस मौके पर आती है। आने के बाद देखती है कि घर में कोई भी नहीं है, बस उसके दो छोटे छोटे बच्चे हैं, एक बेटा है एक बेटी है और सुनसान पड़ा है, ना पति है ना पत्नी है। तभी पड़ोसी कहते हैं कि जो सेफ्टी टैंक है इसके पास बहुत गीला हो रहा है, इसके पास जगह जगह खून के छींटे भी पड़े हैं, आप यहाँ पर चेक करिए। तभी पुलिस की टीम आती है और उस सेफ्टी टैंक में जब झांक कर देखती है तो उसमें रेशमा की डेड बॉडी पड़ी हुई थी, यानी कि उसकी साँसें थम चुकी थी, अब उसकी डेड बॉडी उसमें पड़ी हुई थी। पुलिस रेस्क्यू करती है, उसे वहाँ से निकालती है और निकालने के बाद पोस्टमार्टम के लिए भेजती है। पोस्टमार्टम में जो रिपोर्ट सामने आती है उसमें पता चलता है कि किसी तेज़ धारदार हथियार से इस पर वार किया गया है, जिससे इसकी साँसें थमी हैं।
पुलिस को रिपोर्ट तो मिल जाती है, पुलिस आस पड़ोसियों से बात करती है। तभी यहाँ पर जो नजमा है वो कहती है कि मुझे तो बस जो दिखाई दिया था वो मैंने बता दिया कि मेरी छत पे मुझे लगा कोई कूदा है, लेकिन जब मैं जाकर बाहर देखती हूँ तो हमारे ही पड़ोस का नन्हे अपनी पत्नी रेशमा को बाल पकड़कर खींचकर अंदर ले जा रहा है और वो अंदर जाना नहीं चाह रही थी, वो बचना चाह रही थी। तभी नन्हे का फ़ोन ट्रेस पर लगाकर उसे अरेस्ट कर लिया जाता है और जब उसे अरेस्ट किया जाता है तो उससे जब पूछताछ की जाती है, जो खुलासे होते हैं उनको सुनकर आप भी अचंभित हो जाओगे। वो बताता है कि जो रेशमा है वो मेरी पहली पत्नी नहीं है, वो मेरी दूसरी पत्नी है। मैं अपनी माँ के साथ यहाँ पर गौतम नगर में रहता था, मेरी एक बेटी थी, लेकिन पहली जो पत्नी थी उससे मेरी लड़ाई हुई और लड़ाई होने के बाद हमें दो बेटियाँ थी, जिनमें से छोटी बेटी जो थी उसे मेरी पत्नी ले जाती है, लेकिन बड़ी बेटी मेरे पास ही रह जाती है। और मैं जब अपनी बेटी और अपनी माँ के साथ खुशहाल था, तभी रेशमा की माँ आती है और वो बताती है कि मुझे अपनी बेटी का रिश्ता तुम्हारे बेटे के साथ करना है, तुम्हारे बेटे की पत्नी छोड़कर जा चुकी है और मेरी बेटी रेशमा का पति उसे छोड़ चुका है। मेरी बेटी के साथ उसका एक बेटा है जो कि बहुत छोटा है। इस बात पर नन्हे की माँ खुश हो जाती है और उन दोनों की रिश्ते की बात चल जाती है। इधर जब रेशमा के बारे में जाना जाता है तो पता चलता है फ़ोन पर बहुत ज़्यादा बातें करने की वजह से उसके पति में और उसमें लड़ाइयाँ होती थी। लड़ाई होने के कारण से ही उसके पति ने उसे छोड़ा और जब उसे छोड़ा तो उसने अपने छोटे बेटे को अपने साथ ले लिया और बड़ा बेटा पति के पास चला गया था। यानी कि उसके पास छोटा बेटा था और पति के पास बड़ी बेटी थी। दोनों बच्चों को लेकर दोनों की शादी हो जाती है। अब दो बच्चे हैं, पति पत्नी हैं, बड़े आराम से दिन कट रहे हैं। लेकिन कहते हैं सिर्फ और सिर्फ दो साल उनका ऐसे निभता है। तभी एक बार वो लोग घूमने के लिए जाते हैं, फिर भी उसके पास फ़ोन आते हैं। फ़ोन पर वो इतना ज़्यादा समय देती है कि बार बार नन्हे कहता है कि तुम सबसे इतनी बातें क्यों करती हो। तभी वो कहती है कि तुम मुझे फ़ोन से बात करने से नहीं रोक सकते, मेरा मन करे मैं जिससे बात करूँगी, जबकि वो अपने रिश्तेदारों से ही बात करती थी। लेकिन यहाँ पर जो नन्हे है उसके दिमाग में शक बैठ जाता है, क्योंकि जो उसकी पत्नी थी रेशमा, वो दिखने में काफ़ी सुंदर थी और पहली पत्नी उसे ऐसे ही छोड़कर जा चुकी थी। अब की बार वो कोई रिस्क नहीं लेना चाहता था, तो इसीलिए वो अपनी पत्नी पर नज़र रखने लगता है। खूब नज़र रखता है, लेकिन जब भी देखो वो फ़ोन पर ही बातें करती हुई मिलती और इसी बात को लेकर उनमें लड़ाई होने लगती है। लड़ाई रोज़ छोटी मोटी होती थी, लेकिन एक दिन इतनी बड़ी लड़ाई होती है कि उसका पति कहता है नन्हे कि तुम ये फ़ोन पर बात करनी बंद कर दो। तभी रेशमा जवाब देती है भड़कते हुए क्योंकि वो कह देता है कि मुझे लगता है कि तुम्हारा कहीं चक्कर है, लेकिन रेशमा यहाँ पर भड़कती है और कहती है कि तुम्हारी इतनी छोटी सोच है, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। बस वो इतनी बात गुस्से में निकालती है। उसके बाद रात होती है, वो सो जाते हैं। सोने के बाद नन्हे जो है रसोई से चाकू लेकर आता है और जो रेशमा है वो अपने बच्चों के साथ गहरी नींद में सोई हुई थी, उसके कमरे में जाकर उस धारदार हथियार से उस पर वार करता है। लेकिन उससे पहले रेशमा की आंखें खुल जाती हैं और आंखें खुलने के बाद वो अपने बचाव करती है और उससे बच बचाकर वो दरवाजे की तरफ भागती है। लेकिन वो देखती है कि दरवाज़ा तो बंद है, लॉक खोलने में मुझे टाइम लगेगा और ये मुझे मार देगा। तभी वो सीढ़ियों के रास्ते छत पर चढ़ती है और वो कूदना तो नजमा की छत पर चाहती थी क्योंकि वो बिल्कुल पड़ोस की छत थी, लेकिन वो गलती से गली में गिर जाती है, यानी कि रास्ते में गिर जाती है। तभी उसका पति उसके पीछे भागता है, लेकिन वो पति उस नजमा की छत पे कूदता है और उसके बाद फिर रास्ते में कूदता है। जैसे ही नन्हे नजमा की छत पर कूदता है तो नन नजमा की आंखें खुल जाती हैं और आंखें खुलने के बाद वो जो नज़ारा देखती है कि वो अपनी पत्नी को खींच कर अंदर ले जा रहा है, उसी पर वो शोर मचाती है, बुलाती है। इस बात को पुलिस उसकी इम्तिहान बहुत आराम से सुनती है। सुनने के बाद उसके खिलाफ चार्जशीट दायर करके मामला दर्ज करती है। लेकिन यहाँ पर उन दो नन्हे बच्चों का क्या दोष है, जिससे एक का पिता, एक की माता छूट गई, यानी कि पिता अब जेल में रहेगा, माँ जो है वो इस धरती से जा चुकी है। परिवार बना बनाया बिखर जाता है एक छोटी सी गलतफहमी की वजह से। इसीलिए आप सबको आगाह करती हूँ, कभी भी आपके बीच में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग अगर होती है तो उसे बैठकर सुलझाओ, एक दूसरे की भावनाओं को समझो, एक दूसरे से बात करो, जिससे कि आपका जो रिश्ता है उस पर कभी आँच ना आए। यहाँ पर जो रेशमा थी वो बिल्कुल गलत नहीं थी, लेकिन यहाँ पर एक गलती उसकी छोटी सी ये थी कि वो अपने पति को टाइम ना देकर अपने रिश्तेदारों को टाइम दिया करती थी, जिससे उसके दिमाग में शक बैठ जाता है। उसको एहसास भी होता है कि मेरे पति को मुझ पर शक है, लेकिन फिर भी वो गुस्से में ये कह देती है कि मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रहूँगी, और यही डर उसकी जान ले लेता है। कहानी आपको कैसी लगी? क्या गलती है पति की, नन्हे की या फिर रेशमा की? क्या सज़ा मिलनी चाहिए नन्हे को? वो बच्चे अब कैसे बड़े होंगे, क्या होगा? ये शक जो है वो इतनी बुरी बीमारी है, कहते हैं शक को कोई भी नहीं मिटा सकता। तो इसीलिए शक की गुंजाइश कभी भी अपने जो आपका रिश्ता ईमानदारी से चल रहा है उसमें ना रखें। रखते भी हो तो ईमानदारी से बैठकर उसके लिए बातें की जा सकती हैं और अपने शक को दूर किया जा सकता है। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। बहुत जल्द फिर से ऐसी कहानी लेकर आती हूँ, लेकिन वीडियो को एंड करने से पहले हमारे जो फॉलोवर्स हैं, जो हमें सपोर्ट करते हैं, उनका तहे दिल से धन्यवाद करना चाहूँगी, जिनमें सबसे पहला नाम आता है समर श्रीवास्तव, जो कि जिला गोंडा झारखंड से हमें देखते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखते हैं, उनके लिए तहे दिल से धन्यवाद। ऐसे ही हमें सपोर्ट करते रहें। अगला नाम आता है आनंद शर्मा, जो कि वाराणसी से हमें देखते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखते हैं, बहुत हमें सपोर्ट करते हैं, उनके लिए तहे दिल से धन्यवाद। अगला नाम आता है दुर्गेश जी, जो कि बहुत सपोर्ट करते हैं। इन्होंने अपनी जगह का नाम नहीं लिया है, लेकिन ये अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देते रहते हैं समय समय पर। इनके लिए भी तहे दिल से धन्यवाद। अगला नाम आता है अंजलि दीक्षित जी, जो कि बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखती हैं, हमारे उत्साह को बढ़ाती हैं और हमारा काम करने में बहुत ही मन लगता है इनकी बातों से। तो ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखें। वीडियो अच्छा लगा है तो अपनी राय ज़रूर लिखिएगा और बहुत जल्द फिर से आती हूँ ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।